पेज लेआउट के अंतर्गत सबसे पहला जो ग्रुप है हमारे पास है page setup. Page setup group में हमको कुछ ऑप्शन दिखेंगे, इनका प्रयोग हम करने वाले हैं। और इसके अंतर्गत एक डायलॉग बॉक्स भी मिलेगा, जो कि देखिए डायलॉग लॉन्चर नाम की बटन है, उस पर क्लिक करने पे आएगा, जिसका नाम है Page Setup. इसमें आपको देखिए Page Setup, फिर उसके बाद देखिए मार्जिन, पेपर, लेआउट, तीन टैब आपको देखने को मिलेंगे। तीनों टैब में हम काम करना देखेंगे, ठीक है, जो कि आपके डॉक्यूमेंट बनाने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक। इसको हम बाद में देखेंगे। अभी हम देखिए यहाँ पे margin, orientation, size, column, break, line, line number, hyphenation, ये सभी ऑप्शन हम बेसिक रूप से काम करना देखेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है हमारा मार्जिन। तो मार्जिन होता क्या है? मार्जिन का मतलब होता है जैसे अगर कोई आप मैटर लेकर आते हो, ये देखिए मैंने मैटर यहाँ पे लेकर आ गया, ठीक है, ये मैंने बहुत सारे पेज यहाँ पे ले आया हूँ। अब आप मार्जिन देखोगे तो मार्जिन का मतलब होता है प्रिंट होने के बाद जो आउटसाइड में जो एरिया बचा होता है चारों तरफ से, तो उसको बोलते हैं मार्जिन। जैसे ऊपर वाली जो जगह है उसको बोलेंगे टॉप मार्जिन, ये वाली जो जगह है इसको बोलेंगे लेफ्ट मार्जिन, ये वाली जगह को राइट मार्जिन और इसको बोलेंगे बॉटम मार्जिन। यानी टोटल कितनी मार्जिन होती है? चार मार्जिन होती है। अब ये चारों मार्जिन के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है कि जैसे सीपीसीटी या अन्य कोई एग्जाम में आपको क्वेश्चन पूछ लेता है कि जब हम LAYOUT TAB में जाते हैं और Page Setup ग्रुप में जाने के बाद मार्जिन पर क्लिक करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट कौन सी मार्जिन आपकी सेलेक्ट होती है? तो बाय डिफ़ॉल्ट होती है आपकी नॉर्मल मार्जिन, जिसे सामान्य मार्जिन बोलते हैं। और सामान्य मार्जिन में पूछ लेगा कि टॉप, बॉटम, लेफ्ट, राइट में मार्जिन कितनी कितनी होती है। देखिए एक एक इंच होती है। देखिए यहाँ दिख रहा है इंच में दिख रहा है, डबल कोट लगा यानी कि इंच है, वन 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 ये दिख रहा है, ये डबल कोट मतलब इंच में दिख रहा है और चारों तरफ से आपको सेम मार्जिन देखने को मिलती है। उसी प्रकार अगर आप मार्जिन बदलना चाहते हैं, जैसे नैरो, बहुत कम मार्जिन, यानी कि वन की जगह हाफ हो जाएगी। देखिए half half margin, half inch की मार्जिन आपको चारों तरफ से मिलेगी। फिर देखिए कि मॉडरेट, मॉडरेट में टॉप और बॉटम की वन वन दिखेगी और लेफ्ट और राइट की आपको zero point seven five, zero point seven five दिखेगी। फिर है देखिए वाइड, वाइड में आपको टॉप और बॉटम की वन वन और लेफ्ट और राइट की टू टू दिखेगी। तो इस प्रकार आप मार्जिन को जिस भी मार्जिन में ऐसे सेलेक्ट करें तो वो देखिए आपकी मार्जिन उस अकॉर्डिंग सेट हो जाएगी, ठीक है। रूलर देखिए, रूलर देख रहा है, इससे भी आप सेट कर सकते हैं। ये देखिए मार्जिन सेट हो गई। मैं चाहूँ तो मिरर कर सकता हूँ। देखिए मिरर मार्जिन मतलब एक पेज जो है उसके सामने जो पेज रहेगा, यानी कि दूसरे पेज के सामने जो तीसरा रहेगा उसकी मार्जिन सेम सेम रहेगी, ठीक है। उसके अलावा देखिए इसकी मार्जिन भी आप देख सकते हैं वन वन टॉप और बॉटम में, और इनसाइड और आउटसाइड में देखेगी आपको वन पॉइंट टू फाइव और वन, ठीक है। तो ये मार्जिन तो हो गई बेसिक रूप से। और नीचे देखिए ऑफिस 2003 की मार्जिन भी यहाँ दिखी हुई है एक ठो। पर हम चाहते हैं कि इन मार्जिन में से हमको किसी भी प्रकार की मार्जिन नहीं चाहिए, हमको चाहिए हमारी इच्छा अनुसार। तो हमारी इच्छा अनुसार मार्जिन चाहिए तो हमारे पास में है कस्टम मार्जिन। कस्टम मार्जिन में आप जैसे जाओगे तो यहाँ कस्टम मार्जिन के बाद आपको देखिए डायलॉग बॉक्स मिलेगा Page Setup का, जो कि डायलॉग बॉक्स यहाँ डायलॉग लॉन्चर से आता था। तो कहीं से भी आए, काम तो Page Setup का ही करेगा। तो यहाँ देखिए आपको जो है फिर से मैं लेकर आता हूँ, मार्जिन में गए, कस्टम मार्जिन में गए, तो देखिए यहाँ पे भी आपको मार्जिन वाला सेक्शन दिख रहा है, दूसरा दिख रहा है पेपर वाला, तीसरा दिख रहा है लेआउट वाला। तो मार्जिन में आपको टॉप, बॉटम, लेफ्ट, राइट, ये देखिए इनसाइड आउटसाइड की। अब जो मार्जिन आप सेलेक्ट करें उसके अकॉर्डिंग आएगा। जैसे मान लो मैं नॉर्मल करता हूँ और नॉर्मल करने के बाद मैं कर देता हूँ कस्टम मार्जिन, तो अब देखिए top, bottom, left, right, inside outside यहाँ नहीं आ रहा। इनसाइड आउटसाइड कहाँ आएगा? मिरर वाले में। मिरर्ड जो मार्जिन लोगे तो उसमें इनसाइड और आउटसाइड आ जाएगा, ठीक है। तो ये चारों मार्जिन आप अपनी इच्छा अनुसार यहाँ घटा बढ़ा सकते हो, जैसे हमने वहाँ पे देखे अभी, ठीक है। वन वन इंच डिफ़ॉल्ट है, पर यदि चाहे तो यहाँ से आप देखिए कम ज़्यादा कर सकते हैं। जो लेआउट देखिए, ये प्रीव्यू दिख रहा है, प्रीव्यू में आप चाहोगे देखिए, ये देखिए बढ़ रहा है घट रहा है, तो यहाँ से आप प्रीव्यू देख सकते हैं चारों तरफ से। एक और मार्जिन होती है जिसका नाम होता है गटर मार्जिन। इसका मतलब होता है जब आप बाइंडिंग कराओगे इसका, यानी कि जो डॉक्यूमेंट बना रहा है पचास पेज, साठ पेज, सत्तर पेज प्रिंट निकालोगे, जब आप उसकी बाइंडिंग कराओगे साइड से जो पेजेस होते हैं, जो टेक्स्ट होता है वो आपका छिप जाता है। वो टेक्स्ट छिपे ना, इसके लिए अलग से जो मार्जिन दी जाती है उसे बोलते हैं गटर मार्जिन। देखिए दिख रहा है यहाँ, देखिए जैसे हम देखिए अब इसको हम ओके कर देते हैं तो देखिए यहाँ से आपकी मार्जिन बढ़ चुकी है। फिर से चलें कस्टम मार्जिन में, तो देखिए यहाँ हम जो है इसको घटा बढ़ा सकते हैं सभी को, इसको मैं कम कर सकता हूँ ज़्यादा। अभी मार्जिन लेफ्ट साइड से आ रही, इसको मैं चाहूँ तो टॉप से भी कर सकता हूँ, ये पोजीशन होती है, देखिए टॉप से मार्जिन, ऐसे ही जो है लेफ्ट से मार्जिन, ठीक। इस डायलॉग बॉक्स में और ऑप्शन है, देखिए पोर्ट्रेट मतलब पेज को खड़ा रखना है, जब आपकी जो विड्थ के अकॉर्डिंग आपको विड्थ कम चाहिए और हाइट ज़्यादा चाहिए तो पोर्ट्रेट, और अगर आपको विड्थ ज़्यादा चाहिए तो आप लैंडस्केप कर सकते हैं। यहाँ मल्टीपल पेजेस में नॉर्मल रखना, प्रीव्यू आप देख सकते हैं और कंप्लीट होल डॉक्यूमेंट, ठीक है। और इसके बाद क्या करोगे, ओके। ओके आप जैसे ही करोगे तो जो मार्जिन आपने सेट की हो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सेटिंग हो जाएगी। देखिए यदि मैं फिर से चलूँ नॉर्मल कर देता हूँ तो नॉर्मल देखिए नॉर्मल इस प्रकार हो गई, और फिर कस्टम मार्जिन में जाके ये जो मार्जिन है एक्स्ट्रा मार्जिन दिए गटर मार्जिन, इसको जीरो कर दें और ओके कर दें, तो देखिए ये जो मार्जिन आपकी कैसी हो गई, नॉर्मल मार्जिन हो गई वन इंच की, ठीक है। ये तो हो गया मार्जिन वाला भाग। ओरिएंटेशन में आपको पोर्ट्रेट लैंडस्केप यहाँ पे भी दिख जाता है और डायलॉग बॉक्स में भी, तो यहाँ से भी आप उपयोग कर सकते हैं। फिर दिया है साइज़, तो साइज़ देखिए यहाँ पे आपको लेटर दिया है। अब आपको ये भी ध्यान रखना लेटर का क्या होता है। लेटर का होता है आठ दशमलव पाँच इंच से ग्यारह इंच, यानी कि आठ दशमलव पाँच इंच लेफ्ट से राइट विड्थ रहेगी और ग्यारह इंच आपकी हाइट रहेगी, यहाँ पे देखने को मिलता है पेज की, ठीक। तो ये वहाँ पे साइज़ बताया। टेबुलेट में देखिए ग्यारह और सत्रह होता है, लीगल में आठ दशमलव पाँच और चौदह होता है, स्टेटमेंट में पाँच दशमलव पाँच और आठ दशमलव पाँच होता है। देखिए एग्जीक्यूटिव दिया है A three, A four, A five, इन सभी में से आप जो है थोड़ा थोड़ा नज़र घुमा लीजिए। जैसे ए फोर, ए फोर का होता है आठ दशमलव दो सात से ग्यारह दशमलव छः नौ, यानी कि हाइट होगी ज़्यादा वाली और विड्थ। अब ये अगर हम रोटेट कर देते हैं यानी कि लैंडस्केप, तो ये हाइट और विड्थ चेंज हो जाएगी, ठीक।
अब इनमें से आपको पेपर साइज़ नहीं लेना, मोर पेपर साइज़ में जाना। देखिए आपको मार्जिन हमने देख ली अभी, अब पेपर साइज़ वाला, पेपर साइज़ में जब आओ जाओगे तो यहाँ पे भी वही चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। फिर आपको हाइट विड्थ आप अपनी इच्छा अनुसार सेट कर सकते हैं चाहे तो। ये सोर्स है, प्रिंटर के सोर्स है, ये बाय डिफ़ॉल्ट रहते हैं। और प्रीव्यू दिख रहा है और होल डॉक्यूमेंट, ठीक है। प्रिंट ऑप्शन भी आप देख सकते हैं। देखिए ये जो है कॉन्फ़िगरेशन डायलॉग बॉक्स है, तो इसको आपको अभी कुछ नहीं करना है, ठीक है। जब मैं सेटिंग बताऊंगा MS WORD की तो वहाँ आपको ये काम करना है। चलिए अब ओके कर दें, चाहे तो आप यहाँ चेंज कर सकते हैं। जैसे हम इसको यहाँ से चेंज करेंगे ए फोर और ओके करेंगे तो देखिए पेज इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज हो चुका है, ठीक है। तो ये हो गया पेपर साइज़। अब कभी-कभी ये होता है कि पेज को हमको अभी सिंगल कॉलम में दिख रहा है, यानी कि लेफ्ट से लेकर राइट तक चल रहा है, फिर नीचे आ रहा है। हम चाहते हैं इसको दो कॉलम में बांटना, चाहते हैं हम तीन कॉलम में बांटना, तो उसके लिए यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन दिया कॉलम। तो कॉलम में देखिए one two three left right ये ऑप्शन दिए। इन ऑप्शन में से आप किसी का भी उपयोग करो वो काम कर लेगा। जैसे टू, देखिए दो कॉलम में बढ़ गया। यदि हम चाहते हैं थ्री तो थ्री कॉलम में बढ़ गया। यदि हम चाहते हैं लेफ्ट तो लेफ्ट से कम और राइट से ज़्यादा, जब डिस्क्रिप्शन यहाँ टॉपिक लिखना और इसका डिस्क्रिप्शन लिखना, तो इस प्रकार की चीज़ें यहाँ काम आती है। राइट, जैसे राइट अगर करते हैं, देखिए हम लेफ़्ट कर लेते हैं, आ, इसको पहले वन कॉलम करें और फिर हम करते हैं राइट। तो राइट में देखिए, ये देखिए वन वर्ड सब्सटीट्यूशन जो आता है, यहाँ हमने कुछ डिस्क्रिप्शन लिखे उसका शॉर्ट वर्ड यहाँ लिख सकते हैं, तो ये राइट काम आता है। फिर वन कर दिए तो वन आ गया। ऐसे ही हम मोर कॉलम में जाएंगे तो डायलॉग बॉक्स आएगा। डायलॉग बॉक्स में देखिए वन से लेकर राइट तक दिया है, तो इनमें से तो आप कोई भी ऑप्शन उपयोग कर सकते हैं। देखिए यहीं से आप थ्री कर सकते हैं, फोर कर सकते हैं और बढ़ा घटा यहाँ कर सकते हैं। सबकी विड्थ सेम लेना तो इक्वल कॉलम विड्थ कर सकते हैं, और नहीं लेना तो आप हर एक की विड्थ हर एक के बीच में गैप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए दिस सेक्शन मतलब करंट जगह अप्लाई होगा। उसके बाद लाइन लाना सभी के बीच में, तो यहाँ लाइन कर सकते हैं और ओके कर सकते हैं। देखिए सबके बीच में लाइन आ गई, तो ये हमारा कॉलम वाला ऑप्शन हो गया। इसको हम कर देते हैं फिर से वन कॉलम, ठीक है। अब बात करते हैं ब्रेक की। तो ब्रेक में आपको करना क्या है, ब्रेक का मतलब होता है, देखिए देखिए पेज आपके यहाँ से मैं कंप्लीट इसको क्या कर देता हूँ वन कॉलम, ठीक। अब देखिए यहाँ अगर हमको जैसे मान लो ये पेज है और अगर हम एंटर कर करके नीचे इसको ले जाना चाहते हैं तो हमको बहुत टाइम लग जाएगा। तो हम चाहते हैं देखिए जो टेक्स्ट है इतना इस भाग में रहे, मतलब इस पेज में रहे और बाकी का जो है नेक्स्ट पेज में चला जाए। तो उसके लिए यहाँ ब्रेक ऑप्शन का उपयोग करते हैं जिसका नाम है देखिए ब्रेक। जैसे हम इस पर ब्रेक पर क्लिक करेंगे तो जहाँ कर्सर रखा था उससे सारा टेक्स्ट निकल कर नीचे चला गया, तो इसको बोलते हैं पेज ब्रेक। एक और नेक्स्ट होता है कॉलम ब्रेक। यदि हम चाहते हैं कि यहाँ अगर कर्सर रखें नेक्स्ट कॉलम में चला जाए तो उसके लिए पहले कॉलम होना चाहिए। तो यहाँ कॉलम में गए और यहाँ टू कॉलम करें, टू कॉलम कर दिए और हम चाहते हैं यहाँ से कर्सर रखें तो नेक्स्ट कॉलम में चला जाए। तो देखिए ये देखिए कंप्लीट जो टॉपिक है वो नेक्स्ट कॉलम में चला गया और यहाँ एक मिनट, ये जो है हमारा कंप्लीट ये करते हैं और इसको हम कॉपी कर लेते हैं, न्यू डॉक्यूमेंट में जाते हैं, यहाँ पेस्ट करते हैं और हम इसमें बनाते हैं क्या, कॉलम, और लेआउट में जाके हम क्या करते हैं, टू कॉलम करते हैं। देखिए टू कॉलम में बट गया, कहाँ से बटा है ये हम इसको हटा देते हैं यहाँ से। ये देखिए अब अगर इसको हम कर्सर रखें और नीचे जहाँ कर्सर रखें वहाँ से जो बाकी भाग है वो नीचे नेक्स्ट कॉलम में चला जाए, तो पेज ब्रेक कॉलम, तो देखिए यहाँ नेक्स्ट में आ गया, कंट्रोल जेड कर दें। इसके अलावा एक और होता है क्या, टेक्स्ट रैपिंग। तो टेक्स्ट रैपिंग सिर्फ लाइन ब्रेक करता है, देखिए लाइन को ब्रेक करके नीचे ले आया है, ठीक है। तो ये तीनों ब्रेक आप उपयोग कर सकते हैं। इसी प्रकार आप नेक्स्ट पेज कर सकते हो सीधे, यानी पेज ब्रेक जैसे कंटिन्यूअस डायरेक्ट आप जो है मतलब लाइन ब्रेक टाइप कर सकते हो, ठीक है। इवन पेज यानी कि दूसरे पेज से आप ब्रेक करके फोर्थ पेज में ले जा सकते हो, ऑड पेज मतलब वन से लेकर थर्ड में ले जा सकते हो। तो इनका उपयोग भी आप कर सकते हैं, जिसे बोलते हैं सेक्शन ब्रेक, और एक होता है पेज ब्रेक। तो ये हो गया पेज ब्रेक और सेक्शन ब्रेक। हम वापस इसको कर देते हैं वन कॉलम में, ठीक है। ये देखिए वन कॉलम में हो गया। अब हम चाहते हैं लाइन नंबर दें, तो लाइन नंबर देखिए यहाँ पे, अब लाइन नंबर बुलेट्स नंबरिंग नहीं है, ये सिर्फ लाइन के नंबर है। मान लो किसी पेज में हम लाइन के नंबर गिनना चाहते हैं तो देखिए लाइन नंबर आ गए, आ गए। इसी प्रकार नेक्स्ट पेज में देखिए फोर फोर्टी से आ गए, जहाँ से एंड हुए थे वहीं से आ रहा है। पर हम चाहते हैं कि नेक्स्ट पेज से फिर से शुरू हो, तो इसी में जाना लाइन नंबर में और री रीस्टार्ट ईच पेज, इस प्रकार आपको क्लिक करना है। देखिए यहाँ से वन से लेकर यहाँ जो है आपके नेक्स्ट तक आ चुके हैं, ठीक है, आ गए। इसी प्रकार देखिए सेक्शन जो कि नॉर्मली वैसे काम करता है, सप्रेस फ्रॉम करंट पैराग्राफ, मतलब करंट पैराग्राफ की लाइन को गायब करना। देखिए यहाँ से गायब हो चुकी है, कंट्रोल जेड कर दें। तो ये लाइन नंबर आप हटाना चाहते हैं तो नन कर दीजिए, देखिए आ गई, और लाइन नंबर मैनेज कर सकते हैं। एक ऑप्शन और दिया है जिसका नाम है हाइफिनेशन। तो हाइफिनेशन में जब आप जाओगे तो हाइफिनेशन में आपको मिलेगा क्या, देखिए यहाँ जो होता है, जो पूरा वर्ड होता है वो जब यहाँ आ नहीं पाता तो नीचे ब्रेक हो जाता। देखिए ऑनलाइन यहाँ आ गया। पर हम चाहते हैं लाइन पूरा पूरा फिक्स हो, यानी कि अगर वर्ड आ भी रहा तो थोड़ा सा वर्ड आ जाए और बाकी का भाग नीचे दिखे, तो इसके लिए हम करते हैं हाइफिनेशन। तो यहाँ तीन ऑप्शन होते हैं, नन, नन का मतलब होता है हाइफिनेशन नहीं होगा, ऑटोमेटिक कर दिए तो ऑटोमेटिक जब करे तो आप देखिए लास्ट में जाकर देखिए, देखिए पिक्चर नीचे आ रहा था जबकि पिक आ गया, डैश लग गया, हाइपिन हाइपन लग गया, और उसके बाद आप देखिए यहाँ पे चर आ गया, यानी पिक्चर दोनों मिलकर बन गया। ऐसे देखिए बहुत सारी जगह थोड़ा सा बड़ा करके देखते हैं, ऑटोमेटिक और समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे देखिए, ये देखिए रिमेंबर को जो है दो भागों में उसने तोड़ दिया है, ठीक। उसके बाद देखिए यहाँ पे देखिए मैचिंग को भी दो भागों में तोड़ दिया, इसका मतलब क्या है, ऑटोमेटिक हाइपिनेट हो रहा है। अगर नन कर दोगे तो वो हट जाएगा। ऐसे ही हम इच्छानुसार हाइपिनेट करना चाहते हैं तो देखिए हम कर्सर रखें कहीं पे, जैसे मान लो यहाँ कर्सर रखते हैं और हाइपिनेट मैनुअली करते हैं, तो देखिए यहाँ पे कीवर्ड को मैनुअली ले रहा वो, ठीक है। इसी प्रकार मैचिंग को भी देखिए, जिसको भी आप मैनुअली करना चाहते हैं मैनुअली कर सकते हैं, और इसको हम जो है वापस जाके नन कर देते हैं, ठीक है। मैनुअली वाला हटेगा नहीं।
तो ये हाइफनेशन आपको समझ में आया। हाइफनेशन मतलब लास्ट का जो वर्ड है, मतलब लाइन जगह स्पेसिंग जो है हमारी बच जाती है, किससे, हाइफन करने से। तो यहाँ हमने देखिए सभी ऑप्शन देख लिए। अब हम Page Setup के डायलॉग बॉक्स में और चलते हैं। तो Page Setup के डायलॉग बॉक्स में देखिए यहाँ पे लेआउट में देखिए ये लाइन स्पेसिंग के कुछ ऑप्शन दिखे हैं, तो इनको आपको ज़्यादा लोड नहीं लेना। देखिए फ्रंट एज, हेडर और फुटर की जो जगह है वो आपको दिख रही है। यहाँ पे वर्टिकल अलाइनमेंट दिख रहा है, देखिए वर्टिकल अलाइनमेंट भी आप चेंज कर सकते हैं। तो ये दिख रहा है लाइन नंबर मैनेज करना, तो लाइन नंबर भी आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। ये लाइन नंबर आएगा तब। बॉर्डर और शेडिंग हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो ये हमने देखिए यहाँ पे Page Setup जो ग्रुप है लेआउट का वो कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट ग्रुप रहेगा हमारा कौन सा, LAYOUT TAB के अंतर्गत हम देखेंगे पैराग्राफ ग्रुप के बारे में।
चलिए दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं MS Word 2019 और हमने जो है अभी देखिए पेज लेआउट के अंतर्गत यानी LAYOUT TAB के अंतर्गत यहाँ पे Page Setup नाम का जो ग्रुप है इसके सारे ऑप्शन जो कि आपको कोई भी डॉक्यूमेंट बनाने से पहले ज़रूर सेट कर लेना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट जो सेटिंग होती है वो होती है पैराग्राफ की सेटिंग। ये तो आप बाद में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए हम अभी देखिए पढ़ने वाले हैं लेआउट के अंतर्गत पैराग्राफ जो ग्रुप है जिसके अंतर्गत आपको इंडेंट दिया है। दो प्रकार के इंडेंट होते हैं, एक तो लेफ्ट होता है और एक राइट होता है। दूसरा स्पेसिंग दिया है जिसमें बिफोर और आफ्टर यानी कि पैराग्राफ स्पेसिंग बोलते हैं। साथ में आपको अरेंज नाम का ग्रुप दिख रहा है जिसका उपयोग हम पहले भी पिक्चर के साथ कर चुके हैं, फिर भी हम यहाँ पे इसका उपयोग कर लेंगे, ठीक है। तो ये कंप्लीट हम देखने वाले हैं LAYOUT TAB के अंतर्गत। सबसे पहले देखते हैं पैराग्राफ और दूसरी चीज़ देखेंगे अरेंज। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ क्या करते हैं, एक पैराग्राफ लेकर आ जाते हैं। अब एक पैराग्राफ नहीं, मैंने, मैंने लेके आया हूँ कितने पैराग्राफ, एक दो तीन चार, जितने भी पैराग्राफ है वो लेकर आ गया हूँ। अब यहाँ पे आप करना क्या है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूँ। बड़ा करने के बाद आपको पता है यहाँ पे देखिए आपको चार ऑप्शन तो दिख रहे हैं। इन चार ऑप्शन के अलावा आपको पैराग्राफ जो, अ, डायलॉग बॉक्स है वो भी नज़र आएगा। इसका उपयोग हम पहले भी कर चुके हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो होता है देखिए इंडेंट दिया है। इंडेंट का मतलब होता है कि पर्टिकुलर कोई पैराग्राफ, जैसे मान लो अगर ये एक आपने सेलेक्ट करो ये वाला, तो इस पैराग्राफ की लेफ्ट से इंडेंटिंग आप क्या देना चाहते हो। इंडेंट का मतलब लेफ्ट से जगह छोड़ना। देखिए उस पैराग्राफ की, पर्टिकुलर पैराग्राफ की, अगर आप दो पैराग्राफ सेलेक्ट रखे हो तो दो पैराग्राफ की स्पेसिंग होगी, और अगर तीन करे हो तो तीन की। सभी आप सेलेक्ट कर लेते हैं, सभी की लेफ्ट से इंडेंटिंग। इसी प्रकार हम राइट से देख रहे हैं, राइट से इंडेंटिंग अगर बढ़ाना, देखिए इस प्रकार, देखिए राइट से जगह छोड़ रहा पर्टिकुलर पैराग्राफ। मान लो मैं इसकी जगह यहाँ पे इसको मैं वापस कर देता हूँ, ठीक है। हम इसकी जगह दो पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लेते हैं। दो पैराग्राफ को सेलेक्ट करें तो अब लेफ्ट से छोड़ेंगे, देखिए दो पैराग्राफ होंगे, और राइट से भी ऐसे ही दो पैराग्राफ है, देखिए, ठीक है, देखिए। तो हम इसको क्या कर देते हैं, जीरो कर देते हैं, ठीक। अब हम सबको सेलेक्ट कर लेते हैं। सबको मतलब देखिए इतने हमने दो तीन पैराग्राफ को इस प्रकार सेलेक्ट कर लिए और यहाँ स्पेसिंग में देखते हैं। स्पेसिंग का मतलब होता है कोई भी पैराग्राफ के ऊपर जगह कितनी छोड़ा जाना चाहिए और कोई भी पैराग्राफ के ऊपर जगह नीचे कितनी छोड़ा जाना चाहिए। तो इसके लिए होता है देखिए ऊपर से गैप, देखिए हर एक पैराग्राफ के बीच में गैप आपका बढ़ रहा है। और अगर हम कम करते हैं तो एक नॉर्मली जो स्टैंडर्ड गैप होता है वो होता है सिक्स, यानी सिक्स ऊपर से दे दो और सिक्स नीचे से दे दो। तो देखिए हर एक पैराग्राफ, जैसे ये पैराग्राफ है जैसे चेंज हुआ देखिए थोड़ा सा गैप है और हर एक लाइन के बीच में गैप आपको पता चल रहा है। ये देखिए हर एक लाइन के बीच में गैप होता है, या तो डेढ़ लाइन का होता है यानी वन पॉइंट फाइव लाइन का, या तो वन पॉइंट वन फाइव लाइन का होता है, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है वन पॉइंट वन फाइव लाइन का होता है, ठीक है, ये वाला वन पॉइंट वन फाइव, ठीक है, ये लाइन होता है, ठीक है। अब लाइन स्पेसिंग जब देते हैं तो वहाँ पे पॉइंट भी आते हैं, ठीक। चलिए यहाँ पे हम जो है क्या कर सकते हैं आ, और हम काम कर सकते हैं, जैसे अगर मैं इनको सेलेक्ट रखूँ, ठीक है, तो यहाँ देखिए पैराग्राफ में ही आपको ये देखिए पैराग्राफ ग्रुप दिख रहा है, इसके साइड में डायलॉग लॉन्चर बटन दिख रही है। इसमें मैं जैसे क्लिक करूँगा तो आपके सामने पैराग्राफ जो डायलॉग बॉक्स है वो देखने को मिलेगा। तो इसके अंतर्गत इंडेंट एंड स्पेसिंग और लाइन एंड पेज ब्रेक नाम से दो टैब दिख रही है, जिसमें देखिए आपको लाइन से रिलेटेड कुछ ऑप्शन दिख रहा है, परंतु लाइन वाला ऑप्शन हमने ऑलरेडी पढ़ ली है। तो इंडेंट एंड स्पेसिंग वाले जो है हम देखते हैं यहाँ पर, जिसमें देखिए जनरल लिखा है, तो जनरल में आप अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं, जैसे किसी पैराग्राफ का अलाइनमेंट क्या रखना है, सेंटर, ठीक है, ये चीज़ तो आपको पता होगी, राइट रखना है, ठीक है, जस्टिफाई रखना है, चार प्रकार से हम यहाँ अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं। और बॉडी लेवल बताया था मैंने, हेडिंग लेवल जो होती है, ठीक है, हेडिंग लेवल या जो भी हम देते हैं, देखिए यहाँ पे ये जो बॉडी लेवल है ये हम पहले भी उपयोग कर चुके हैं। किसने मतलब जैसे अगर हम बॉडी लेवल ले जाना चाहें तो नाइन तक ले जा सकते हैं, और अगर नाइन के बाद जाते हैं तो वो बॉडी टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगी, तो ये भी हम यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है। अलाइनमेंट आउटलाइन लेवल है ये। उसके बाद इंडेंटेशन हमने ऑलरेडी देख ली है, देखिए लेफ्ट से और राइट से दोनों देख लिए यहाँ पे। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे स्पेशल में कुछ ऑप्शन दिए, जैसे फर्स्ट लाइन, तो जैसे आपको अगर लिखना होता तो आप पैराग्राफ चेंज करके लिखते हैं तो एक लाइन का गैप ज़्यादा दे देते हो, कितना देते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे मैं इसको कर देता हूँ फर्स्ट लाइन और गैप दे देते हैं जीरो पॉइंट एट, ठीक है। तो आप देखिए हर एक पैराग्राफ का जीरो पॉइंट एट जो स्पेसिंग है फर्स्ट लाइन का चेंज हो चुका है। पर यदि मान लो यहाँ हम लिख देते हैं एस एस डब्लू और इसको हेडिंग बनाना चाहते हैं, ठीक है, यहाँ पे भी क्या कर देते हैं, यहाँ पे भी इसको पेस्ट कर देते हैं और इसमें भी पेस्ट कर देते हैं। तीनों पैराग्राफ को मैं सेलेक्ट करता हूँ और फिर से मैं पैराग्राफ में जाता हूँ। फर्स्ट लाइन की जगह मैं हैंगिंग इंडेंट करता हूँ। हैंगिंग इंडेंट कितना रखना है, जीरो पॉइंट फाइव ही कर दो इसको और ओके कर दो। तो आप देखिए ध्यान से, ये देखिए आपकी हेडिंग अलग भाग में है और बाकी पूरा मैटर जो है एक अलाइन में सेट हो चुका है। तो ये किससे हुआ है, ये हैंगिंग इंडेंट से हुआ है। तो इसको हम वापस जाकर जो है इसको नन कर सकते हैं। नन करोगे देखिए बराबर आ जाएगा टेक्स्ट। उसके बाद है देखिए स्पेसिंग हमने देख ली, ऊपर से कितना गैप छोड़ना है और नीचे से कितना छोड़ना है। यहाँ जो है आपको ध्यान रखना है, देखिए सिंगल लाइन के स्पेसिंग हर एक, देखिए हर एक लाइन में जो है मतलब हर एक पैराग्राफ में हर एक लाइन के बीच में कितना गैप होना चाहिए सिंगल लाइन का। उसके बाद हम चाहें तो ये देखिए वन पॉइंट फाइव लाइन का कर सकते हैं, देखिए ये गैप हो गया।
उसके बाद यहाँ से वैल्यू बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं हम। साथ ही देखिए डबल लाइन हो जाएगा, ठीक है। डबल लाइन में कितना होता है, देखिए ये देखिए दो लाइन हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा दो लाइन का गैप देखने को मिलेगा। होम में चलोगे आप तो देखिए दो लाइन सेलेक्ट है, ठीक है। और फिर से आप जो है पैराग्राफ यहाँ से भी आ रहा था और लेआउट से भी पैराग्राफ आ रहा। फिर से आप चलो एटलीस्ट, एटलीस्ट में आपको पॉइंट मिलेंगे, ध्यान रखना। बाकी सभी में लाइन मिल रहा है एटलीस्ट, और एग्जैक्टली में देखिए यहाँ एग्जैक्टली में भी आपको क्या देखने को मिलेगा, पॉइंट, जो कि ट्वेल्व पॉइंट है। और मल्टीपल में आपको, मल्टीपल में आपको थ्री मिलेगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा। तो ये तो हो गया हमारा। उसी से हम देखिए यहाँ से टैब सेटिंग भी कर सकते हैं कि कितने बार, मतलब जो हम कीबोर्ड से टैब की दबाते हैं वो कितने स्पेस को लेकर चलेगी, जीरो पॉइंट फाइव स्पेस को, ठीक है। अब वो लेफ्ट से चलेगी, सेंटर से चलेगी, राइट से चलेगी, ठीक है। तो ये भी यहाँ ऑप्शन होते हैं कुछ। अब यहाँ हम जो है सिंपल फिर से कर लेते हैं सिंगल लाइन, और ये पैराग्राफ सेटिंग वगैरह जो भी करना है। अब ये बाय डिफ़ॉल्ट आना चाहिए, सेट एज डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं। चलिए हम नहीं करते हैं, इसको कर देते हैं। फिर से होम में चले जाओ और ये लाइन स्पेसिंग देखिए वन पॉइंट फाइव लाइन, ठीक। तो ये हमने यहाँ पे देखें, देखिए पैराग्राफ वाला जो ग्रुप है वो हमारा कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट जो है वो हमारे सामने दिख रहा है अरेंज। तो अरेंज में ये डिस्प्ले इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ अरेंज का मतलब होता है यहाँ पे कोई शेप हो, कोई पिक्चर हो, कोई स्मार्ट आर्ट हो, कोई टेबल हो, बहुत सारी चीज़ें यहाँ आपको देखने को मिलती है जो कि हमने इंसर्ट में पढ़े हैं। क्या देखिए इलस्ट्रेशन नाम का ग्रुप पढ़े हैं, तो इस ग्रुप के अंतर्गत जो भी ऑब्जेक्ट दिख रहा है वो किसी भी प्रकार के ऑब्जेक्ट लाएंगे तो यहाँ पे लेआउट में आपको ये सारे ऑप्शन डिस्प्ले हो जाएंगे। चलिए हम चलते हैं कहाँ पे, इंसर्ट में, और इंसर्ट में जाने के बाद हम पहले ले आते हैं एक पिक्चर। इस डिवाइस में जाते हैं और यहाँ से हम क्या कर लेते हैं, पिक्चर लेकर आ जाते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ हम जो है एक पिक्चर लेकर आ जाते हैं। ये देखिए अभी पिक्चर आई है, पर ये पिक्चर जो है व्यवस्थित नहीं है। व्यवस्थित नहीं से मतलब ये पिक्चर तो आ गई है। अब हम लेआउट में चलेंगे, देखिए हमारे सामने दो ऑप्शन डिस्प्ले हो चुके हैं, एक तो पोजीशन और एक मिल रहा है रैप टेक्स्ट। तो पोजीशन आप करोगे, देखिए नन है, नन के बाद आप नाइन प्रकार की पोजीशन यहाँ सेट कर सकते हो। देखिए मतलब पेज में जो पिक्चर है वो आप कैसे रखना चाहें। जैसे मैं पेज छोटा कर लेता हूँ, पेज में देखिए बॉटम पे सेट कर सकते हैं, सेंटर में देखिए, टॉप पे, टॉप लेफ्ट में देखिए, मिडिल में कर सकते हैं, मिडिल लेफ्ट में, मिडिल सेंटर, मिडिल राइट, इस प्रकार से देखिए सभी जगह आप जो है अपनी पिक्चर को सेट कर सकते हैं। जैसे मान लो मैं ये लेफ्ट में कर देता हूँ, ठीक है, राइट में कर दिए। अब मैं इसको इधर उधर कहीं भी सेट कर सकता हूँ। ये तो हो गई पोजीशन की बात। अब रैप टेक्स्ट में आपको क्या देखने को मिलता है, देखिए इन लाइन मतलब ऊपर लाइन रहेगी और नीचे लाइन, आसपास कहीं भी लाइन नहीं। स्क्वायर में आपको चारों तरफ जो है टेक्स्ट देखने को मिलेगा। टाइट में स्क्वायर जैसे ही पोजीशन रहती है और थ्रो में भी। टॉप एंड बॉटम में देखिए या तो ऊपर रहेगा टेक्स्ट या तो नीचे, साइड में नहीं रहेगा। बिहाइंड टेक्स्ट में देखिए टेक्स्ट के पीछे चला गया, इन फ्रंट में जो है टेक्स्ट के ऊपर आ जाएगा। एडिट में अपनी इच्छा अनुसार अपन एडिट कर सकते हैं और डिफ़ॉल्ट लेआउट भी इसको सेट कर सकते हैं। तो ये तो हमारे हो गए पिक्चर को मतलब जो है एडजस्ट करने के लिए दोनों ऑप्शन, पोजीशन और रैप टेक्स्ट, ठीक है। अब यहाँ दिख रहा है ब्रिंग टू फ्रंट और सेंड टू बैकवर्ड, इसके लिए दो तीन पिक्चर होना ज़रूरी है। तो चलिए यहाँ जो है हम एक शेप लेकर आ जाते हैं। जैसे मान लो ये शेप मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। इसके बाद इसके बाद एक और शेप इस प्रकार हमने ड्रॉ कर ली। अब देखिए सबसे पीछे कौन सी है, सबसे पीछे है पिक्चर, पिक्चर के बाद है ये वाला, उसके बाद ये वाला, तो इसका हम कलर अलग कर देते हैं। तो हम चाहते हैं इसकी बॉर्डर भी सेट कर दें, बॉर्डर सेट कर देते हैं, यहाँ से अलग दिखेगा, ठीक है। तो सबसे नीचे पिक्चर है, फिर उसके बाद ऊपर शेप है, शेप के बाद ऊपर एक और शेप है। तो हम इनको जो है जैसे ऊपर वाले शेप को नीचे ले जाना चाहते हैं, यानी कि बैकग्राउंड मतलब जो है पीछे चले जाते हो, लेआउट में चले जाओ, ब्रिंग टू फॉरवर्ड और सेंड टू बैकवर्ड। तो सेंड टू बैकवर्ड वाले में जाना है, देखिए सेंड टू बैक इसका मतलब सबसे पीछे, और ब्रिंग टू फ्रंट यानी कि सबसे ऊपर, ठीक है। अब एक एक करके पीछे ले जाना, सेंड टू बैकवर्ड, देखिए एक पीछे चला गया, फिर सेंड टू बैकवर्ड, ऐसे आप एक एक स्टेप करके पीछे ले जा सकते हो और ऐसे आप एक एक स्टेप करके सामने ला सकते हो, ब्रिंग टू फॉरवर्ड। और ये दोनों ऑप्शन हमने देख लिए, bring in front of text, ये देखिए ये वाला इसका ऑप्शन भी हमने देखिए सेंड बिहाइंड टेक्स्ट, टेक्स्ट के पीछे जाने का हमने देख लिए। अभी तीन है, तीनों को अगर हमको सेलेक्ट करना है तो कीबोर्ड से कंट्रोल की दबाइए और सबको एक एक करके क्लिक करना है। देखिए तीनों सेलेक्ट हो गए। जब ये तीनों सेलेक्ट हो गए तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिख रहा है जिसका नाम है ग्रुप। ग्रुप मतलब होता है सभी आपस में, देखिए अब किसी एक को सेलेक्ट करो, ये देखिए सभी आपस में ग्रुप हो गए, और वहीं जाकर अगर अनग्रुप करोगे, देखिए अनग्रुप भी हो गए, ठीक है। अनग्रुप करने के बाद आप रैप टेक्स्ट स्क्वायर भी कर सकते हैं। देखिए चारों तरफ से जो टेक्स्ट है वो आपका हट चुका है। उसके बाद किसी एक को सेलेक्ट कर लो तो देखिए यहाँ पे आपको अलाइन भी देखने को मिलता है, तो अलाइन सेंटर लेफ्ट जस्टिफाई ये तो हमने ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। रोटेट कर सकते हो, देखिए पिक्चर को आप रोटेट कर सकते हैं जैसा चाहे वैसा, शेप को भी इसी प्रकार रोटेट कर सकते हो। एक और ऑप्शन दिख रहा है जिसका नाम है सिलेक्शन पेन। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, सिलेक्शन देखने को मिलेगा। इस सिलेक्शन में आपको करना क्या है, किसी भी शेप को डायरेक्टली इस प्रकार सेलेक्ट कर सकते हो। मान लो अगर ये शेप को हमको नहीं दिखाना तो जो आई बटन दिख रहा है इसको क्लिक कर दो, देखिए ये शेप गायब हो चुका। इसी प्रकार इस आई बटन को क्लिक करेंगे वो शेप भी गायब होगा, ठीक। इसी प्रकार शो ऑल कर सकते हो, हाइड ऑल कर सकते हो, ठीक है। इस प्रकार ये ऑप्शन आपका सिलेक्शन वाला काम का है, ठीक है। इसी को मूव रिसाइज क्लोज भी कर सकते हो सिलेक्शन पेन, ठीक है। क्यों उपयोग होता है ये, इसलिए उपयोग होता है क्योंकि जो भी ऑब्जेक्ट हमने ली हैं, पिक्चर शेप स्मार्ट आर्ट, उनको डायरेक्टली हम यहाँ से मैनेज कर सकें, ठीक है। सिलेक्शन पेन से हम इसका उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ आपने देखा, अभी देखिए हमने LAYOUT TAB में इसके पहले Page Setup देख लिया था। अभी हमने देखे पैराग्राफ, पैराग्राफ में हमने पैराग्राफ का कंप्लीट देखिए यहाँ पे डायलॉग बॉक्स पढ़ा। दूसरी चीज़ यहाँ जो दो ऑप्शन है, जैसे देखिए एक इंडेंट है और एक स्पेसिंग। इंडेंट ऊपर का मतलब जो है लेफ्ट से गैप देता है, लेफ्ट से कितना इंडेंट आए और राइट से कितना इंडेंट आए। और स्पेसिंग से जो होता है पैराग्राफ के ऊपर स्पेसिंग और पैराग्राफ के नीचे स्पेसिंग, यानी कि दो पैराग्राफ में आपस में दूरी को बढ़ाने के लिए, गैप को बढ़ाने के लिए इनका उपयोग किया जाता है। फिर नेक्स्ट देखें हमने पोजीशन सेट करना।
देखिए मोर लेआउट में जब जाओगे तो मोर लेआउट में और बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे टेक्स्ट टेक्स्ट रैपिंग से रिलेटेड। वही जो ऑप्शन हमको लिस्ट फॉर्म में दिख रहा है वही हमको यहाँ पे दिखने वाले हैं, ठीक है। तो इनका उपयोग भी हम कर सकते हैं, हालांकि हम सामने से ही उसका उपयोग कर लेते हैं डायलॉग बॉक्स, ठीक है। और रैप टेक्स्ट जो है हमारे, देखिए रैप टेक्स्ट में भी वही मोर लेआउट में देखिए वही ऑप्शन आ रहा है फिर से। उसके बाद हमने ये भी देख लिए send to bring to forward, send to backward, selection pane क्या होता है, अलाइन, ग्रुप और रोटेट। आई होप ये जो LAYOUT TAB है आपको समझ में आया होगा। काफ़ी छोटा है, मतलब अन्य जो ग्रुप है उसके हिसाब से, मतलब जैसे इंसर्ट टैब की अगर बात करें तो काफ़ी बड़ा है, मतलब ये काफ़ी वजनदार टैब है। इसका उपयोग आपको करने में बहुत समय लगेगा, पर काफ़ी वजनदार मतलब होता है कभी आप जब डॉक्यूमेंट बनाओगे तो सबसे ज़्यादा उपयोग यही आएगा और ज़्यादा होम टैब आएगा। तो इसके बाद अब हम जो पढ़ेंगे रेफरेंस टैब के बारे में पढ़ेंगे। तो अभी तक हमारे जो है home tab, insert tab, design tab और LAYOUT TAB, ये चारों टैब हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। आई होप आपको जो है चारों टैब यहाँ पर समझ में आ गए होंगे। अब हम जो है रेफरेंस टैब पढ़ेंगे। अगर इसमें जिसने जितना हमने पढ़े हैं उसमें अगर किसी प्रकार की दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।